नमस्कार दोस्तों, modern history pyq की सीरीज में मैं प्रशांत आप सबका स्वागत करता हूं। इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे 1857 की क्रांति से पिछले वर्षों में विभिन्न परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्नों को। अभी तक अगर आपने इस सीरीज के पहले अपलोड किए जा चुके वीडियो को नहीं देखा है तो आप इस चैनल पे चले जाइए, वहां पर आपको modern history pyq इस नाम से एक प्लेलिस्ट मिलेगी। उस प्लेलिस्ट में इस सीरीज के सभी लेक्चर्स आपको एक क्रम से देखने को मिल जाएंगे, तो वहां जाकर के आप उन्हें देख सकते हैं। तो चलिए इसी के साथ इस लेक्चर को प्रारंभ करते हैं। तो प्रश्नों पे आऊं उससे पहले मैं आप सभी को बताना चाहूंगा कि DECODEexam की ओर से RO/ARO प्रीलिम्स और मेंस के एग्जामिनेशन के लिए एक फाउंडेशन बैच बनाया गया है, जिसमें प्रीलिम्स के पूरे सिलेबस को, मेंस के पूरे सिलेबस को कवर किया जाता है। इसके अतिरिक्त प्रैक्टिस भी कराई जाती है डेली टेलीग्राम ग्रुप बना करके। जब EXAM आपका प्रीलिम्स का नज़दीक आ जाएगा तो फिर Test Series भी फुल टेस्ट कराए जाएंगे। इसके अलावा मुख्य परीक्षा के लिए पूरा उत्तर लेखन का कार्यक्रम, निबंध लेखन का कार्यक्रम। तो ये जो फाउंडेशन बैच है वो RO/ARO की तैयारी करने वालों के लिए एक पूरे पैकेज के रूप में है। एक ही छतरी के नीचे आपको सब कुछ उपलब्ध हो जाता है। तो बस आपको केवल मेहनत करना रह जाता है। Video lectures, PDF notes, test series, guidance, ये सारी चीजें आपको एक ही जगह पे मिल जाती हैं। तो निश्चित रूप से अगर आप मन बना रहे हैं कि आपको RO/ARO का EXAM इस बार देना है और इसमें सफलता प्राप्त करनी है, तो हमारा ये कोर्स आपके लिए बेहद सहायक होगा। आप 9506742546 पर WhatsApp करके फाउंडेशन कोर्स RO/ARO लिख करके WhatsApp करें, सारी डिटेल इस कोर्स से जुड़ी हुई आपको दे दी जाएगी। आप चाहें तो कॉल करके भी बात कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए अब हम सीधे प्रश्नों पे आते हैं। तो पहला प्रश्न अब आपको अपने स्क्रीन पे दिख रहा है। मेरे साथ इन प्रश्नों को पढ़ते हुए, उन्हें सॉल्व करते हुए और अपना उत्तर कमेंट बॉक्स में लिखते हुए आप सभी आगे बढ़ेंगे, ऐसी सभी से उम्मीद करता हूं। तो चलिए पहले प्रश्न को हम लोग पढ़ते हैं। अंग्रेजी भारतीय सेना में चर्बी वाले कारतूसों से चलने वाली इनफील्ड राइफल कब शामिल की गई? ये बीपीएससी प्री 2005 का प्रश्न है। तो ये जो इनफील्ड राइफल शामिल हुई, ये कब शामिल हुई? नवंबर 1856 में, दिसंबर 1856 में, जनवरी 1857 में और फरवरी 1857 में। तो दिसंबर 1856 में जो पुरानी बंदूक थी ब्राउन बेस, उसको हटा करके ये इनफील्ड राइफल शामिल की गई, जो कि 1857 के विद्रोह का तात्कालिक कारण बना, क्योंकि ये बात फैली कि इस बंदूक के कारतूस के जो ऊपरी भाग है, जैसे ये, इसको दांत से खींचा जाता था और ये बात थी कि ये गाय और सुअर की चर्बी से निर्मित है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पूरी तरीके से हमने क्लासरूम में समझाया है सारी प्रक्रिया ये कैसे कैसे है, ये सारी चीजें इसमें लिखी हुई है, ठीक है। यहाँ पे लिखा है कि दिसंबर 1856 में ब्रिटिश सरकार ने पुरानी लोहे की बंदूक ब्राउन बेस की जगह न्यू इनफील्ड राइफल का प्रयोग किया, जिसके कारतूस के ऊपरी भाग को मुंह से काटना पड़ता था। देखिए ये सैनिक काट रहा है और ये कहा गया कि गाय और सुअर की चर्बी का प्रयोग इसमें होता है, यानी मुंह से गाय और सुअर की चर्बी, तो सुअर मुसलमानों के लिए और गाय हिंदुओं के लिए, ठीक है। तो ये तात्कालिक कारण बना। दूसरा प्रश्न, भारत के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम का मुख्य तात्कालिक कारण क्या था? R S R T S pre उन्नीस सौ तिरानवे। ए लॉर्ड डलहौजी की हड़प नीति, तो ये तो था ही। अंग्रेजों का धर्म में हस्तक्षेप का संदेह, सैनिक असंतोष तो निश्चित रूप से, और भारतीय, भारत का आर्थिक शोषण। देखिए जो तात्कालिक कारण था उसमें भारत का अगर दीर्घ कारण देखें तो बहुत सारे कारण, भारत का आर्थिक शोषण, लॉर्ड डलहौजी की हड़प नीति, लेकिन तात्कालिक कारण हमें सैनिक असंतोष में देखने को मिलता है। और सैनिकों में असंतोष क्यों हुआ? वो ये हुआ कि अंग्रेज हमारे धर्म में हस्तक्षेप कर रहे हैं, क्योंकि सेना में ईसाई मिशनरियां तो आई गई थी जो कि प्रभु राम को, अल्लाह को अपशब्द बोलने का काम करते थे अंग्रेज अफसर, ये सब तो चल ही रहा था। और जैसे ही नई बंदूक आई जिसके कारतूस पर गाय और सुअर के चर्बी का प्रयोग होने की बात आई तो एकदम से सैनिक भड़क उठे। तो हम कहेंगे कि अंग्रेजों का धर्म में हस्तक्षेप करने के संदेह से ही सैनिक असंतोष प्रारंभ हुआ। अगला, मंगल पांडे कहां के विप्लव से जुड़े हुए हैं? ए मेरठ में, बी बैरकपुर में, सी अंबाला में और डी लखनऊ में। तो मंगल पांडे से जुड़ा हुआ पिछले वर्षों में विभिन्न प्रश्न पूछे गए हैं। अब ये पूछा जा रहा है कि वो कहां के विद्रोह से जुड़े हुए थे, तो निश्चित रूप से बंगाल बैरकपुर चौंतीसवीं बंगाल नेटिव इन्फेंट्री के ये एक सिपाही थे और इन्होंने विद्रोह कर दिया, ठीक है। आइए थोड़ा सा इसको समझें। यहां पर चार्ट बना करके अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को हमने बड़े विस्तार से समझा और अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के पश्चात भारत में ब्रिटिश नीतियों में जो परिवर्तन हुआ उसे भी बड़े विस्तार से हमने समझा। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि अठारह सौ सत्तावन के पश्चात अठा भारत में ब्रिटिश नीतियों में परिवर्तन को जब हम पढ़ते हैं तो एक हम नेशनल मूवमेंट के लिए फाउंडेशन तैयार करने का काम करते हैं। राष्ट्रीय आंदोलन को पढ़ने के लिए वो नींव का काम करता है अठारह सौ सत्तावन के पश्चात भारत में ब्रिटिश नीतियों में परिवर्तन। ठीक है, तो देखिए ये घटनाक्रम कैसे हुआ। 26 फरवरी अठारह सौ सत्तावन को बहरामपुर के सैनिकों ने कहा कि हम कारतूस का प्रयोग नहीं करेंगे भैया, इसमें गाय और सुअर के चर्बी का विषय है। 29 मार्च अठारह सौ सत्तावन को 34वीं रेजिमेंट बैरकपुर के एक सिपाही, बंगाल नेटिव इन्फेंट्री के सिपाही मंगल पांडे ने विद्रोह किया और अपने लेफ्टिनेंट बाग और मेजर सार्जेंट ह्यूसन की हत्या कर दी। और ये हुआ, उसके बाद मंगल पांडे को पकड़ लिया गया। 8 अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को मंगल पांडे को फांसी दे दी गई और उनकी जो रेजिमेंट थी पूरी रेजिमेंट को भंग कर दिया गया। इसके बाद दूसरा घटनाक्रम क्या हुआ, मेरठ में अब ये हुआ। अब ये बंगाल की बात हो रही है, अब दूसरा घटनाक्रम मेरठ में हो रहा है और मेरठ बहुत मजबूत छावनी उत्तर भारत में अंग्रेजों की। वहां पे क्या हुआ तो 24 अप्रैल को मेरठ में तैनात देसी घुड़सवार सेना के कुछ सिपाहियों ने कहा कि भैया हम कारतूस का प्रयोग नहीं करेंगे। अब इसको जो है बड़े जुर्म के रूप में अंग्रेजों ने देखा, संगीन अपराध के रूप में, तो उन्होंने क्या किया कि सिपाहियों को सेवा से बर्खास्त कर दिया और उन्हें 10 वर्ष की सजा दे दी कि भाई तुम सेवा से भी बर्खास्त हो गए और इसके बाद 10 वर्ष की सजा भी उनको सुना दी। अब ये जब हुआ 24 अप्रैल को उन, मतलब उन्होंने कारतूस प्रयोग से इनकार किया। 9 मई अठारह सौ सत्तावन को उनका निर्णय आ गया कि भैया अब तुम सेवा में भी नहीं रहोगे और सजा मिलेगी तुमको। तो 10 मई अठारह सौ सत्तावन को क्या हुआ कि मेरठ में तैनात संपूर्ण ब्रिटिश भारतीय सेना ने विद्रोह कर दिया, अपने जो साथी उनके बंद थे उनको मुक्त करवाया और ये सब दिल्ली की तरफ बढ़ चले। और 12 मई, हालांकि 11 मई की रात में ही 12 मई अठारह सौ सत्तावन को दिल्ली पर ब्रिटिश भारतीय विद्रोही सैनिकों ने अपना कब्जा कर लिया। तो ये प्रारंभ बिंदु हम मानते हैं 10 मई को। ठीक है, चलिए, मंगल पांडे सिपाही था ए 19वीं नेटिव इन्फेंट्री, 25वीं नेटिव इन्फेंट्री, उनचासवीं, चौरानवे। ये यूपी पीएससी आरआई 2014 का प्रश्न है और ये प्रश्न गलत है क्योंकि इसमें 34वीं रेजिमेंट का कहीं उल्लेख ही नहीं किया गया है और मंगल पांडे 34वीं बंगाल नेटिव इन्फेंट्री के एक सिपाही थे, तो यह प्रश्न गलत है। अगला, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान बहादुर शाह ने किसे साहब ए आलम बहादुर का खिताब दिया? साहब ए आलम बहादुर का खिताब दिया, अजीमुल्ला, बिरजिस कादिर, बखत खान, हसन खान। देखिए, जब विद्रोही सिपाही दिल्ली पहुंचे तो उन्होंने मुगल बादशाह बहादुर शाह द्वितीय से यह अपील किया कि अब आप हम लोगों का नेतृत्व करिए और ब्रिटिशों के विरुद्ध हम लोग एक युद्ध का काम शुरू करें, आप हमें नेतृत्व प्रदान करिए, आपको हम मुगल सम्राट घोषित करते हैं। विलियम, विलियम डेलरिम्पल ने अपनी किताब आखिरी मुगल में बड़े विस्तार से बताया है कि बड़ा संकोच में और पूरे सिपाही पहुंच गए थे, तो एक प्रकार से कैद के रूप में मुगल सम्राट हो गए थे बहादुर शाह द्वितीय, तो उन्हें मजबूरन इस विद्रोह का नेता बना, बनना पड़ा। लेकिन मुगल बादशाह और उनके शहजादे ये लोग नाम मात्र के नेतृत्व करता थे। जो सैनिक नेतृत्व करता था वो था बखत खान। बखत खान जो कि अंग्रेजों की सेना में सूबेदार के पद पर था, तो यही लीड करने का काम किया सैनिकों को, तो उसे ही साहब आलम बहादुर का खिताब दिया गया था बहादुर शाह द्वितीय के द्वारा। तो सी हमारा उत्तर है। अगला, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का प्रमुख कारण क्या था? यूपी पीसीएस प्री 1990। तो बहुत सारे कारण थे। पहला, जन आक्रोश तो निश्चित रूप से था ही, सैनिक असंतोष तो निश्चित रूप से था, ईसाई मिशनरी का प्रबंध तो ईसाई मिशनरियां घुसी आई चुकी थी भारत में और बहुत तेजी से ईसाई धर्म का प्रचार प्रसार वो कर रही थी, और ब्रिटिश साम्राज्य की नीति। तो देखिए, इसमें से हम कोई एक छांटना हो तो हम कहेंगे कि ये ब्रिटिश साम्राज्य की नीति थी, उसी से सैनिकों में असंतोष था, उसी से किसानों में असंतोष था, उसी से राजाओं में असंतोष था, उसी से ईसाई मिशनरियों का प्रसार भारत में बढ़ रहा था। तो डी हमारा उत्तर होगा। अगला, अठारह सौ सत्तावन में लंदन से प्रकाशित होने वाले समाचार पत्र, अब ये नया प्रश्न है और ये एमपी पीसीएस प्री 2020 में पूछा गया प्रश्न, बढ़िया प्रश्न है। अठारह सौ सत्तावन में लंदन से प्रकाशित होने वाले समाचार पत्र टाइम्स के संवाददाता कौन थे जिन्होंने लिखा था उत्तरी भारत में गोरे आदमी की गाड़ी को कोई भी मित्रतापूर्ण दृष्टि से नहीं देखता, यानी अंग्रेजों ने संपूर्ण उत्तर भारत को अपना दुश्मन बना लिया है। तो यह कथन किसने कहा? W H Russell, Robert Peel, Gladstone, Palmerston. तो डब्ल्यू एच रसेल लंदन से प्रकाशित होने वाले समाचार पत्र टाइम्स के संवाददाता थे जिन्होंने कहा कि उत्तरी भारत में गोरे आदमी की गाड़ी को कोई भी मित्रतापूर्ण दृष्टि से नहीं देखता है। अगला, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति सर्वप्रथम कहां से प्रारंभ हुई? A Lucknow, B Jhansi, C Meerut, D Kanpur. तो देखिए अठारह सौ सत्तावन की क्रांति सर्वप्रथम तो उसका बिगुल मंगल पांडे ने फूका बैरकपुर में और उनको फांसी भी हुई। लेकिन जो वास्तव में विद्रोह का प्रारंभ हुआ वो असल में मेरठ में हुआ 10 मई को, ठीक है। तो सी हमारा उत्तर है। यहां पर आप देख सकते हैं पूरा लिखा गया है, मेरठ में तैनात संपूर्ण ब्रिटिश भारतीय सेना ने विद्रोह किया, अपने साथियों को मुक्त करवाया और दिल्ली की ओर बढ़ चले। 12 मई अठारह सौ सत्तावन को दिल्ली पर विद्रोही सैनिकों का अधिकार हो गया। सैनिकों ने बहादुर शाह द्वितीय को अपना नेता चुन लिया। अब दिल्ली विद्रोह का प्रमुख केंद्र बन गई और फौजी और गैर फौजी मामले देखने के लिए बखत खान के नेतृत्व में एक परिषद गठित की, बखत खान। और उसके बाद 20 सितंबर अठारह सौ सत्तावन को जॉन निकलसन के नेतृत्व में अंग्रेजों ने दिल्ली को जीत लिया, हालांकि निकलसन मारा गया। अगला, अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम से संबंधित पहली घटना थी कौन सी? कानपुर में विद्रोह और नाना साहब का नेतृत्व संभालना, तो ये बाद में हुआ। बेगम हजरत महल द्वारा अवध का नेतृत्व, ये भी बाद में हुआ। सैनिकों का दिल्ली के लाल किले पर पहुंचना, ये सबसे पहला घटनाक्रम था। मेरठ में विद्रोह हुआ और तुरंत सैनिक दिल्ली की ओर बढ़ चले और दिल्ली वो पहुंच गए। तो सी सबसे पहला घटनाक्रम यही था। अगला, अठारह सौ सत्तावन के स्वाधीनता संग्राम का प्रतीक था ए कमला रोटी, बी बाज, सी रुमाल, डी दो तलवारें। एमपीपीसीएस प्री 1990 का प्रश्न है। तो देखिए अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का स्वरूप क्या था? तो ज्यादातर अंग्रेज इतिहासकार ये बताने का प्रयास करते हैं कि ये जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति थी ये कोई जनता का विद्रोह नहीं था, ये कोई जनता की क्रांति नहीं थी, बल्कि ये केवल सैनिक असंतोष था और इससे अधिक कुछ नहीं था। लेकिन कई लोग इस क्रांति को सुनियोजित क्रांति कहते हैं कि जिसमें कि सबने भाग लिया और उसमें एक तर्क, हालांकि यह अपुष्ट तर्क है, लेकिन एक तर्क का प्रयोग किया जाता है कि यह पूरा प्लानिंग के साथ हुआ था और साधु, सन्यासी, भिखारी, इन लोगों ने कमल और रोटी के जरिए एक संदेश पहुंचाने का काम किया था, यह कहा जाता है। तो इस हिसाब से यह हमारा उत्तर है। अगला, अठारह सौ सत्तावन के संग्राम के निम्नलिखित केंद्रों में सबसे पहले अंग्रेजों ने किसे पुनः अधिकृत कर लिया? तो सबसे पहले अंग्रेजों के हाथ से दिल्ली ही निकली, एकदम एक झटके में अंग्रेजों के हाथ से दिल्ली निकल गई। लेकिन अंग्रेजों ने पुनः जॉन निकलसन के नेतृत्व में दिल्ली को जीत लिया, हालांकि जॉन निकलसन मारा गया। तो 20 सितंबर अठारह सौ सत्तावन को दिल्ली पर अंग्रेजों ने पुनः अधिकार कर लिया और ये जो दिल्ली पर अंग्रेजों का पुनः अधिकार हुआ उसने बहुत अधिक अंग्रेजों को मोटिवेट किया। इस घटनाक्रम ने अंग्रेजों की स्थिति को बहुत मजबूत बना दिया और क्रांतिकारियों के, विद्रोही सैनिकों के मनोस्थिति इस खबर के बाद कमजोर पड़ गई, क्योंकि दिल्ली क्या था, मुख्य सेंटर था और दिल्ली में कौन था, बहादुर शाह द्वितीय, जिसे विद्रोहियों ने अपना नेता माना था, भारत का बादशाह माना था, और उसी दिल्ली में सीधे अंग्रेजों का कब्जा हो गया। तो जो अन्य विद्रोह के केंद्र थे उस पर इसका प्रतिकूल प्रभाव पड़ा और हडसन ने तो गोली भी मार दी दो शाहजादों को। ठीक है, तो 11 का जो हमारा उत्तर है वो है सी। आगे बढ़ते हैं, तो यहां पर आप देख सकते हैं 20 सितंबर अठारह सौ सत्तावन इलाही बख्श का धोखा, दिल्ली पर अंग्रेजों का अधिकार, युद्ध में जॉन निकलसन मारा गया। इस ये एक शैतान की तरह था जॉन निकलसन, दैत्य की तरह ना, जिसको देखते ही ब्रिटिश सेना में अति उत्साह आ जाता था कि चलो जॉन निकलसन आ गया, इसका मतलब अब सारी बाजी हमारे हाथ में है, अब हमें कोई नहीं हरा सकता, बड़ा मजबूत, लेकिन ये मारा गया। ठीक है, हडसन ने बहादुर शाह द्वितीय को गिरफ्तार किया। अगला, अठारह सौ सत्तावन के स्वाधीनता संघर्ष की वीरांगना महारानी लक्ष्मीबाई की जन्मस्थली है, कहां उनका जन्म हुआ? ए आगरा में, बी झांसी में, सी वाराणसी में, डी वृंदावन में। यूपी पीसीएस स्पेशल प्री 2008 का प्रश्न है। तो रानी लक्ष्मीबाई का जन्म हुआ वाराणसी में, तो वाराणसी में रानी लक्ष्मीबाई का जन्म 19 नवंबर 1835 को हुआ। ठीक है, सी हमारा उत्तर है। अगला, अठारह सौ सत्तावन के बरेली विद्रोह का नेता कौन था? A Khan Bahadur, B Kunwar Singh, C Maulvi Ahmad Shah और डी बिरजिस कादिर। यूपीपीसीएस प्री उन्नीस सौ अंठानवे। तो अठारह सौ सत्तावन के बरेली विद्रोह के नेता थे खान बहादुर। तो जो रुहेलखंड का क्षेत्र था वहां पर इन्होंने अंग्रेजों का प्रतिरोध किया, उनसे लड़ने का काम किया और एक मजबूत सेना भी इन्होंने बना करके रखी। तो तेरह का हमारा उत्तर है ए। अब यहां पर देख सकते हैं पूरा दिया हुआ है, केंद्र कब विद्रोह हुआ हुआ, क्रांतिकारी किसके नेतृत्व में विद्रोह हुआ, उस विद्रोह को किसने दबाया, ये सब डाटा यहां पर दिया हुआ है। तो बरेली देखें तो खान बहादुर खान अठारह सौ अट्ठावन में कैंपबेल ने इसको दबाने का काम किया। ठीक है, चलिए अगला, महारानी लक्ष्मीबाई की समाधि कहां स्थित है? तो अभी प्रश्न पूछा गया कि उनका जन्म कहां हुआ, और अभी प्रश्न है कि उनकी समाधि कहाँ है? A Mandla, B Mandu, C Jabalpur और डी ग्वालियर। तो महारानी लक्ष्मीबाई की समाधि स्थित है ग्वालियर। तो ग्वालियर में ही महारानी लक्ष्मीबाई 17 जून अठारह सौ अट्ठावन को स्वर्गवासी हुई और ह्यूरोज जो उनका पीछा कर रहा था, उन्होंने रानी लक्ष्मीबाई के बारे में यह कहा कि यहाँ पर सोई हुई ये औरत विद्रोहियों में अकेली मर्द है। ठीक है, महारानी लक्ष्मीबाई के बारे में कहा गया डी। अगला, रानी लक्ष्मीबाई को अंतिम युद्ध में सामना करना पड़ा किसका? ए ह्यूरोज का, बी गफ का, सी नील का और डी हेवलाक का। तो निश्चित रूप से रानी लक्ष्मीबाई को अपने अंतिम युद्ध में सामना करना पड़ा ह्यूरोज का। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं किस तरीके से हमने चीजों को कवर किया है। अवध विद्रोह की ओर अभी आगे जाएँगे तो इसको देखेंगे। इसके अलावा कानपुर विद्रोह की ओर चार चार बॉक्स में सबको हम लोगों ने डिस्कस किया हुआ है। और यहाँ झांसी में रानी की हुंकार, क्या हुंकार थी? मैं अपनी झांसी किसी को नहीं दूँगी। क्या विषय था? विषय था डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स, क्षय का सिद्धांत। तो महारानी लक्ष्मीबाई के पति और महारानी लक्ष्मीबाई को कोई अपनी संतान नहीं हुआ, इन्होंने गोद लेने का काम किया और जिस बालक को इन्होंने गोद लिया उसे डलहौजी की सरकार ने क्या कहा कि आप गोद नहीं ले सकते हैं, आपका कोई अपना वारिस नहीं है। और उस समय क्या कानून था डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स में? तो यह कानून था कि जो लावारिस है उसका वारिस कौन है? तो ब्रिटिश सरकार, तो ईस्ट इंडिया कंपनी उसका वारिस है। तो इनका राज्य इनसे छीन लिया गया झांसी का। और तब इन्होंने क्या कहा, मैं अपनी झांसी किसी को नहीं दूँगी, जीते जी तो नहीं दूँगी। ठीक है, तो 23 मार्च अठारह सौ अट्ठावन को ह्यूरोज द्वारा झांसी का घेरा, रानी द्वारा अदम्य साहस का प्रदर्शन, कुछ गद्दारों के कारण अंग्रेजी सेना किले में घुसी, रानी कालपी पहुँची और वहाँ से ग्वालियर, रानी का ग्वालियर पर अधिकार, अंग्रेजों के दोस्त सिंधिया का पलायन। ठीक है, इस तरह से सारा लिखा हुआ है। आइए, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह लखनऊ में किसके नेतृत्व में आगे बढ़ा? तो लखनऊ में क्या दिक्कत, अवध में क्या दिक्कत? तो अवध का अधिग्रहण ब्रिटिश राज में लॉर्ड डलहौजी ने कुशासन का आरोप लगा करके कर लिया। तो अवध के नवाब वाजिद अली शाह से उनका राज्य छीन लिया गया।
अब जैसे ही देश में क्रांति की लहर बढ़ी तो यह हुआ कि अवध में भी अत्याचार डलहौजी ने किया है, तो यहां पर भी। तो अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह लखनऊ में जिसके नेतृत्व में आगे बढ़ा उनका नाम था बेगम ऑफ अवध। हालांकि ये उनका टाइटल है, उनका नाम था हजरत महल। उन्होंने अपने बालक बिरजिस कादिर को अवध का नवाब घोषित किया और बिरजिस कादिर के नेतृत्व में बेगम हजरत महल ने मोर्चा खोल दिया अंग्रेजों के विरुद्ध। तो ये हमारा उत्तर है। आइए अगला, वह महिला जिन्होंने अवध में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व किया था, A Lakshmibai, B Ahilyabai, C Aruna Asaf Ali और डी बेगम हजरत महल। तो निश्चित रूप से डी बेगम हजरत महल। निम्न में से कौन इलाहाबाद में अठारह सौ सत्तावन के संग्राम का नेता था? इलाहाबाद में A Nana Sahib, B Azimullah, C Tatya Tope और डी मौलवी लियाकत अली। तो इलाहाबाद में अठारह सौ सत्तावन के संग्राम का नेतृत्व मौलवी लियाकत अली ने किया। तो डी हमारा उत्तर है, मौलवी लियाकत अली। अगला, अठारह सौ सत्तावन के संघर्ष में भाग लेने वाले सिपाहियों की सर्वाधिक संख्या थी ए बंगाल से, बी अवध से, सी बिहार से और डी राजस्थान से। तो अठारह सौ सत्तावन के संघर्ष में भाग लेने वाले सिपाहियों की सर्वाधिक संख्या थी अवध से। तो अवध से अकेले ब्रिटिश सेना में पचहत्तर हजार सिपाही थे और कहते हैं कि अवध का शायद ही कोई ऐसा घर रहा हो जिसका कोई न कोई एक सदस्य ब्रिटिश सेना में ना रहा हो। लेकिन जिस प्रकार से लॉर्ड डलहौजी ने अवध का अपहरण किया, उसे देख करके इन अवध के सिपाहियों का मन क्षोभ से भर गया, क्योंकि राष्ट्रीयता के अभाव में इन्हीं अवध के सिपाहियों ने अंग्रेजों को भारत के अलग-अलग जगहों को कब्जा करने में, भारत के अलग-अलग क्षेत्रों को अपने अधिकार में लेने में मदद की थी उनकी सेना में रह करके। लेकिन जब इन्होंने देखा कि हमारा ही राज्य अंग्रेजों ने हड़प लिया, यानी अवध का अपहरण कर लिया, तो इनका मन क्षोभ से भर गया। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। नाना साहब का कमांडर इन चीफ कौन था? A Azim Ullah, B Birjis Qadir, C Tatya Tope और डी उक्त में से कोई नहीं। तो नाना साहब के बारे में ही पहले हम जान लें, नाना साहब कौन है? तो धोंडो पंत हैं। कौन है ये? तो बाजीराव द्वितीय, जिसने कि अंग्रेजों के साथ बसीन की संधि की थी और जिसने मराठा साम्राज्य को धूल धूसरित कर दिया था, और तीसरे एंग्लो मराठा वार के बाद जिसे कानपुर के पास बिठूर में अंग्रेजों ने अपना पेंशनर बना दिया था, उसका दत्तक पुत्र थे नाना साहब धोंडो पंत। और लॉर्ड डलहौजी की सरकार ने यह कह दिया नाना साहब को कि भैया आप भी गोद लिए हुए हैं, आपको भी पेंशन नहीं मिलेगी। तो नाना साहब ने भी कानपुर में तलवार उठा लिया अंग्रेजों के विरुद्ध। तो नाना साहब का कमांडर इन चीफ कौन था? A Azimullah, B Birjis Qadir, C Tatya Tope और डी उक्त में से कोई नहीं। तो तात्या टोपे थे नाना साहब के कमांडर इन चीफ। तो 20 का सी हमारा उत्तर है। अगला, अजीमुल्ला खां सलाहकार थे किसके? ए नाना साहब के, बी तात्या टोपे के, सी रानी लक्ष्मीबाई के और डी कुंवर सिंह के। तो अजीमुल्ला खां सलाहकार थे नाना साहब के। तो नाना साहब के तरफ से ब्रिटिश सरकार के से नाना साहब के पक्षकार के रूप में काम करने का काम किया अजीमुल्ला खान ने, ठीक है, जो इनके साथ अन्याय हो रहा था। अगला, वर्ष अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के संदर्भ में निम्नलिखित में से किसे उसके मित्र ने धोखा दिया तथा जिसे अंग्रेजों द्वारा बंदी बनाकर मार दिया गया? I S pre 2006 का प्रश्न है। A Nana Saheb, B Kunwar Singh, C Khan Bahadur Khan और डी तात्या टोपे। तो निम्नलिखित में से तात्या टोपे को उनके मित्र ने धोखा दिया और अंग्रेजों द्वारा बंदी बनाकर उन्हें मार दिया गया। तो तात्या टोपे जिन्होंने की अठारह सौ सत्तावन में बागडोर, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का बागडोर नाना साहब के साथ कानपुर में संभाला। उसके बाद झांसी की रानी लक्ष्मीबाई के साथ भी इन्होंने सहयोग किया और उसके बाद अकेले लंबे समय तक एक बड़े क्षेत्र को इन्होंने प्रभावित करके रखा। लेकिन कहते हैं कि सोते हुए इन्हें अंग्रेजों ने गिरफ्तार किया और फिर इन्हें फांसी दे दी गई। तो डी उत्तर है, ये महाराष्ट्र के थे। अगला, अठारह सौ सत्तावन के निम्नलिखित क्रांतिकारियों में से किसका वास्तविक नाम रामचंद्र पांडुरंग था? A Kunwar Singh, B Tatya Tope, C Nana Saheb और डी मंगल पांडे। तो रामचंद्र पांडुरंग जो नाम था वो तात्या टोपे का ही था। तो बी हमारा उत्तर है, तेईस का बी। आगे बढ़ते हैं। कुंवर सिंह अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के एक प्रमुख नायक थे। वह निम्नलिखित में किससे संबद्ध थे? I S pre 2005 कहां से संबद्ध? तो बिहार, मध्य प्रदेश, राजस्थान, उत्तर प्रदेश। तो निश्चित रूप से कुंवर सिंह अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के एक प्रमुख नायक थे, जो कि बिहार भोजपुर जो जिला है उसी में जगदीशपुर एक रियासत थी, तो उससे संबंधित थे। तो कुंवर सिंह के बारे में यह है कि इन्होंने 80 वर्ष की उम्र में तलवार अंग्रेजों के विरुद्ध उठा ली और अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के नायकों में ये अकेले रहे जिन्हें अंग्रेज नहीं हरा पाए। कहते हैं कि हाथ में इनकी गोली लग गई संघर्ष के दौरान और अपने तलवार से अपना हाथ इन्होंने काट करके मां गंगा को समर्पित कर दिया। कहा कि मां गंगा मेरा हाथ आपको समर्पित है। और कई बार अंग्रेजों को हराने वाले ये हैं। बीपीएससी में देखेंगे तो बहुत सारे प्रश्न पूछे गए हैं प्रीवियस ईयर में, हमने उनको कम किया है, लेकिन बीपीएससी में कुंवर सिंह, जिन्हें बिहार का सिंह कहा जाता है, उनसे बहुत सारे प्रश्न पूछे गए हैं। अगला, कुंवर सिंह अंग्रेजों के खिलाफ अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में किस जगह शामिल हुए? A Ara, B Patna, C Bettiah, D Varanasi. तो आरा तो प्रमुख सेंटर था ही, इसके अलावा ये रीवा तक पहुंचे, ठीक है, तो ए हमारा उत्तर है। अगला, जगदीशपुर के किस व्यक्ति ने अठारह सौ सत्तावन के विप्लव में क्रांतिकारियों का नेतृत्व किया? देखिए बहुत बार बीपीएससी में यह प्रश्न है। कुंवर सिंह, चंद्रशेखर, तीरथ सिंह, निश्चित रूप से जगदीशपुर के कुंवर सिंह ने अठारह सौ सत्तावन के विप्लव में क्रांतिकारियों का नेतृत्व करने का काम किया था। अगला, जगदीशपुर के राजा थे, अब फिर से प्रश्न वही, A Nana Saheb, B Tatya Tope, C Lakshmibai, निश्चित रूप से जगदीशपुर के राजा थे डी कुंवर सिंह, जिन्होंने कहते ना बूढ़े भारत में फिर से आई नई जवानी थी, तो इन में कुंवर सिंह में नई जवानी आई थी इस विद्रोह के दौरान। अगला, निम्नलिखित में से कौन असम में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेता था? तो असम में किसने किया नेतृत्व? दीवान मनीराम दत्त, कंदपेश्वर सिंह, पुरंदर सिंह, पियाली बरुआ। तो ये दीवान मनीराम दत्त ने कंदपेश्वर सिंह को राजा घोषित करके असम में क्रांति का उद्घोष किया, तो ए हमारा उत्तर है। अगला, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का बिहार में फिर से देखिए 15 जुलाई अठारह सौ सत्तावन से 20 जनवरी अठारह सौ अट्ठावन तक केंद्र था। अब आप सोच लीजिए कि बहुत सारे प्रश्नों को हमने हटा दिया है कुंवर सिंह से रिलेटेड, लेकिन फिर से प्रश्न आ गया, A Rampur, B Hamirpur, C Dhirpur और डी जगदीशपुर। तो पुराना प्रश्न है, ठीक है, तो डी जगदीशपुर हमारा उत्तर है। आगे बढ़ते हैं, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में अंग्रेजों व जोधपुर की संयुक्त सेना को पराजित करने वाला था ए तात्या टोपे, बी टोंक के नवाब वजीर खां, सी महाराजा राम सिंह और डी आउवा के ठाकुर कुशल सिंह। तो जय राजस्थान अमूमन शांत ही रहा, लगभग किसी शासक ने तो अंग्रेजों का विरोध करने का काम नहीं किया, लेकिन जो ठिकाने थे, पहले राजा उसके बाद कई ठिकाने माने रियासत आप कह सकते हैं, जमींदारी क्षेत्र, जागीरदार, तो यही आउवा के ठाकुर कुशल सिंह ने विद्रोह किया, ठीक है, और इन्होंने पराजित करने का काम किया। डी हमारा उत्तर है। अगला, निम्नलिखित में से कौन सा स्थल राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का केंद्र नहीं था? R S R T S pre दो हजार बारह, अजमेर, जयपुर, नीमच, आउवा। तो जयपुर हमारा उत्तर है। राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का केंद्र ये नहीं था। अगला, निम्नलिखित में से किसने अठारह सौ सत्तावन में अंग्रेजों से संघर्ष किया? ये एमपीपीसीएस प्री 2000 का प्रश्न है। A Chandrashekhar Azad, B Ramprasad Bismil, C Saadat Khan और डी माखनलाल चतुर्वेदी। तो सादत खान ने अठारह सौ सत्तावन में इंदौर में अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह का झंडा बुलंद किया। निम्नलिखित में से कौन अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में अंग्रेजों का सबसे कट्टर दुश्मन था? ए मौलवी अहमदुल्लाह शाह, बी मौलवी इंदादुल्लाह, मौलाना फजलेक खैराबादी, नवाब लियाकत अली। तो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में अंग्रेजों का सबसे कट्टर दुश्मन मौलवी अहमदुल्लाह शाह को माना जाता है। ये मौलवी अहमदुल्लाह शाह ने फैजाबाद में विद्रोह का नेतृत्व किया। कहा जाता है कि तमिलनाडु के आरकाट से आकर के यहाँ पर बसे हुए थे। इन्होंने सभी से ये अपील की कि हमें अंग्रेज काफिरों के विरुद्ध संगठित होना पड़ेगा और इन्हें इस देश से निकाल करके बाहर फेंकना होगा। तो 33 का हमारा उत्तर है ए। आगे बढ़ते हैं। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को किस उर्दू कवि ने देखा था? मीर, तकी मीर, जोक, गालिब, इकबाल। तो बीपीएससी प्री 2001 का प्रश्न हो तो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को गालिब ने देखा था। अब कमेंट बॉक्स में आपको लिखना है कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में जो दृश्य गालिब ने देखे थे उस पर उन्होंने कौन सा शेर लिखा था, ये कमेंट बॉक्स में आपको बताना है। सी हमारा उत्तर है। अगला, सुप्रसिद्ध उर्दू शायर मिर्जा गालिब का मूल निवास था। तो मिर्जा गालिब का मूल निवास कहाँ था? आगरा में, दिल्ली में, लाहौर में, लखनऊ में। तो सुप्रसिद्ध उर्दू शायर मिर्जा गालिब का मूल निवास था आगरा में। यही आगरा में 27 दिसंबर सत्रह सौ संतानवे में इनके का जन्म हुआ था। ठीक है, तो ए आगरा। तो इस प्रकार से कुल 35 प्रश्नों को हमने डिस्कस किया जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से पिछले वर्षों में विभिन्न परीक्षाओं में पूछे गए थे। तो मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा कि मेरा ये प्रयास आपको कैसा लगा। अगर अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक और इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलता हूं इसी लेक्चर के अगले पार्ट में, तब तक के लिए आप सभी को नमस्कार, धन्यवाद।